अलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमारे यूटूब चनल चोपड़ा एजूकेशन और मैं हूँ हरसाई चोपड़ा दोस्तो अभी जिपमर और एम्स के लिए कन्फ्यूज चल रहा था कि ये एकजाम 2020 में होनी है या नहीं होनी नीट के थुरू ही एडमिशन होना है तो इस पर अभी ये क्लियर हो चुका है कि एम्स 2020 में और जिपमर एकजाम 2020 नहीं होगा नीट के थुरू ही इसमें एडमिशन होगा ये जो आप नोटिस देख रहे हैं ये गोर्मेंट ओफ इंडिया का मिनिस्ट्री ओफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेर आई एन आई फर्स्ट सेक्षन का ये नोटिस है 4 अक्टूबर 2019 का तो इस नोटिफिकेशन में यह क्लेरिफिकेशन दिया हुआ है कि एम्स ने 12.09.2019 को मिनिस्ट्री ओफ हेल्थ से ये जवाब मांगा था कि इस बार 2020 से एम्स एकजाम यूजी एकजाम होनी है या नहीं होनी है तो इसी को क्लेरिफाई करके एम्स को ये जवाब दिया गया है तो इसमें जो सब्जेक्ट है लिखा है इसमें ये लिखा गया है कि इसमें ये डिसाइड किया गया है कि ये एकजाम एम्स और जिपमर 2020 के लिए एकजाम नहीं होगी एन एमसी बिल में ये प्रावदान है कि 2020 से ये एक ही एकजाम होगी और इंडिया के सभी इंस्टिटूशन में इसी एकजाम के थूँ एडिमिशन लिया जाएगा तो ये बिल्कुल कलियर हो चुका है इसमें अभी किसी प्रकार का कन्फ्यूज और किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है अभी इंडिया में एक ही एकजाम होगी नीट और उसी के थूँ बियसी नर्सिंग में भी एडिमिशन लिया जाएगा MBBS, MCS, सभी में इसी के थूँ एडिमिशन होगा जो एम्स में BSC ओनर्स नर्सिंग के लिए अलग एकजाम होती थी अलग कोर्सेज के लिए जिसमें पैरा मेडिकल कोर्सेज वगरा सारे यह आते थी तो सभी का ये नीट के थूँ ही एकजाम होगा तो ये बिल्कुल clear हो चुका है अब ये आपको सिरफ NEET की ही तैयारी करनी है तो ये जानकारी थी official notification के बारे में क्योंकि हमारे पास अभी तक इस परकार का कोई notice नहीं आया था लेकिन ये notice आ चुका है ये जो health ministry है उसने EMS New Delhi के director को दिया है जिपमर के director को दिया है और PGI M.E. संटीगट के director को दिया है तो ये बिल्कुल clear हो चुका है कि NEET 2020 के अलावा बाकी कोई exam नहीं होगी year 2020 में तो आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को subscribe करके bell icon फ्रेस करें वीडियो को like वे ज्यादा ज्यादा सेयर करें मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आपसे वीड़ा जैहिन